गुजरात मॉडल देश में किस तरह से आप लागू कीजिएगा नफरत फैलाने के लिए इस देश में? और ये बिहार जो मॉडल है, बिहार मॉडल सही मायने में इस देश में लागू होना चाहिए। जिस प्रकार इस देश में तानाशाह की तरह इस देश अग्रसर है, इस देश के मुस्तकबिल और इस देश में अगर कोई नरेंद्र मोदी जी को हरा सकते हैं तो वो आदरणीय नीतीश कुमार जी हैं। उसको हराने में अगर किसी कौम की सबसे ज़्यादा शक्ति लगेगी तो हम मुसलमान उसके लिए अगली पंक्ति में खड़ा रहेंगे। हम लोग आज उनकी दीर्घायु के लिए भी दुआ किए हैं। जो आने वाले दिनों में जो 2024 की लोकसभा चुनाव है, उस लोकसभा चुनाव में किस तरह से हम लोग बीजेपी को पटकनी देना, उसके लिए भी हम लोग दुआ किए हैं। हर एक जिला में अल्पसंख्यक छात्रावास ये मुसलमानों के लिए सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार ही दिए हैं। एकदम एकदम पूरे बिहार से नहीं ही नहीं, पूरे देश में नीतीश कुमार जैसे काबिल मुख्यमंत्री आज के डेट में कोई नहीं है। और हम लोगों की दुआ है जो ये जो उनकी उम्र आज जो बहत्तरवां साल हुआ है, आने वाले दिनों में देश को वो नेतृत्व दे।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज बहत्तर साल के हो गए हैं, उनका जन्मदिन मनाया जा रहा है पूरे बिहार में और सभी लोग उनकी ज, उनको जो जन्मदिन है उनकी बधाई दे रहे हैं। पर जो Muslim समुदाय के जो छात्र विंग के जो नेता हैं जेडीयू के, वो आज पटना हाईकोर्ट के क्षेत्र में जो मजार है वहाँ पर चादर पोशी किए हैं। पहले सुनिए वो क्या कुछ कह रहे हैं।
छात्र जदयू की तरफ से क्या मांगने के लिए मजार पे आप लोग चादरपोशी के लिए आए हैं?
आज बिहार के यशस्वी मुख्यमंत्री आदरणीय जनाब नीतीश कुमार साहब की जन्मदिन के अवसर पे हम छात्र जदयू के तमाम कार्यकर्ता और जनता दल यूनाइटेड से जुड़े हुए लोग आज उनके उज्जवल भविष्य और उम्र दराज के लिए हम लोग पटना हाईकोर्ट मज़ार पे चादर पोशी किए। जिस प्रकार इस देश में तानाशाह की तरह इस देश अग्रसर है, इस देश के मुस्तकबिल और इस देश में अगर कोई नरेंद्र मोदी जी को हरा सकते हैं तो वो आदरणीय नीतीश कुमार जी हैं। और सबसे पहले उसको हराने में अगर किसी कौम की सबसे ज़्यादा शक्ति लगेगी तो हम मुसलमान उसके लिए अगली पंक्ति में खड़ा रहेंगे। हम लोग आज उनकी दीर्घायु के लिए भी दुआ किए हैं। जो आने वाले दिनों में जो 2024 की लोकसभा चुनाव है, उस लोकसभा चुनाव में किस तरह से हम लोग बीजेपी को पटकनी देना, उसके लिए भी हम लोग दुआ किए हैं। और नीतीश कुमार जी उम्र दराज हो, उनको ऊर्जा मिले, उनको शक्ति मिले, ये आज हम लोग सब मिल के दुआ किए हैं।
तो मतलब
नहीं, मुसलमान सबसे ज़्यादा मदद करेंगे, लेकिन मुसलमानों का मुसलमानों के लिए बजट में कुछ नहीं है। मदरसा बोर्ड का चेयरमैन नहीं मिल रहा है, साठ हज़ार से ज़्यादा शिक्षक बहाली रुकी हुई है, बारह हज़ार शिक्षक जिनका नियुक्ति हो चुका है वो दर दर भटक रहे हैं।
आप आपको जानना चाहिए, जब हमारी सरकार 2005 में बनी थी तो कब्रिस्तान की घेराबंदी हो, तालीम मरकज़ हो, ये सारी चीज़ें हमारे सिर्फ और सिर्फ माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की देन है।
नीतीश कुमार ने क्या कर दिया ऐसा?
और ये मुसलमानों की कहने की नहीं, हर एक जिला में अल्पसंख्यक छात्रावास ये मुसलमानों के लिए सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार ही दिए हैं।
सवाल यह है कि आप मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री बनाने की दुआ मांगने आए हैं बाबा के मज़ार पे?
आज उनकी यौम पैदाइश है, उनकी लंबी उम्र के लिए दुआ मांगे और साथ साथ इस देश में जो एक अराजकता और जो एक लोकतंत्र पे जो संविधान पे जो खतरा है, उस खतरे को टालने के लिए जो व्यक्ति चाहिए वो आदरणीय नीतीश कुमार है और उनकी शक्ति बढ़े उसके लिए हम आज मज़ार पे चादर पोशी करने आए।
प्रधानमंत्री मोदी जाते हैं अलग अलग मंदिरों में, चुनाव के समय में ज़्यादातर जाते हैं, तो आप लोग भी अब मस्जिद और मंदिर की तरफ जा रहे हैं, यानी मज़ार पे आए हैं बाबा से मांगने के लिए कि मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री हो जाएं।
ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, जिस तरह से इस देश में हर धर्म, हर जाति, हर समुदाय के लोग रहते हैं, सबकी परंपराएं हैं, सब अपने अपने कोई मंदिर जाते हैं, कोई मस्जिद जाते हैं, इसमें किसी को रोक टोक और इसी चीज़ को रोकने के लिए तो आदरणीय नीतीश कुमार जी के हाथों को मजबूत करना और देश के लाल किला पे उनको भेजना है, ये हम लोगों की मकसद है।
बाबा दुआ बाबा बाबा दुआ देंगे, बाबा की दुआ काम आएगी। यहाँ पर जो आप लोग पहुंचे हैं, क्या उम्मीद लगता है कि प्रधानमंत्री का जो
एकदम एकदम पूरे बिहार से नहीं ही नहीं पूरे देश में नीतीश कुमार जैसे काबिल मुख्यमंत्री आज के डेट में कोई नहीं है। और हम लोगों की दुआ है जो ये जो उनकी उम्र आज जो बहत्तरवां साल हुआ है, आने वाले दिनों में देश को वो नेतृत्व दे, ऐसी हम लोग मनोकामना और कामना करने के लिए आए हैं।
चलिए
बीजेपी वालों ने कहा है कि बहत्तर साल के हो गए, अब उनको छोड़ देना चाहिए खुद से, पर नए लोगों को मौका देना चाहिए।
तो बीजेपी वाला ये थोड़े बोलेंगे जो हम उनको प्रधानमंत्री बनाने जा रहे हैं, बीजेपी के लोग तो कहेंगे ही जो छोड़ देना चाहिए, डर रहे हैं ना। जिस तरह से आप देखें जो सीमांचल में जो अभी रैली हुई, किस तरह से मुसलमानों की एरिया में जाके संगनाथ नीतीश कुमार जी ने किए। और इस लड़ाई में हम फिर से कहना चाहते हैं, इस लड़ाई में सबसे अगर पहली पंक्ति में कोई व्यक्ति होंगे तो हम मुसलमान के नौजवान रहेंगे।
नरेंद्र मोदी जब जब 2014 में आया, नीतीश कुमार भी पूरे देश में बिहार मॉडल लागू करेंगे क्या? जिस तरह से बिहार मॉडल की अब चर्चाएं हो रही है।
गुजरात गुजरात मॉडल तो आप लोग जानते हैं, गोधरा हो गया था। गुजरात मॉडल देश में किस तरह से आप लागू कीजिएगा नफरत फैलाने के लिए इस देश में। और ये बिहार जो मॉडल है, बिहार मॉडल सही मायने में इस देश में लागू होना चाहिए। जिस तरह से बिजली, सड़क, इंफ्रास्ट्रक्चर, शिक्षा, स्वास्थ्य में जो नीतीश कुमार जी ने काम किए, बजट कहाँ था, कहाँ से कहाँ पहुँचा दिए इस, इस राज्य का, तो सही मायने में बिहार मॉडल देश में लागू होनी चाहिए। बिहार मॉडल ही इस देश के मुस्तकबिल हो सकते हैं।
पर।
चलिए धन्यवाद।
तो आपने सुना मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बारे में उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि बिहार मॉडल लागू होनी चाहिए और जिस तरह से मुख्यमंत्री ने काम किया है वो सराहनीय है और उसमें बहुत उल्लास की विषय है और मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री बनाने की भी बात कह रहे हैं। बहरहाल बने रहे जनता जंक्शन के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।